21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज ही के दिन विश्व कविता दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो दो दिवस हैं, विश्व कविता दिवस, लेकिन महत्वपूर्ण है अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस। संयुक्त राष्ट्र की महासभा द्वारा 2012 में 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा हुई थी। 2013 से प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाया जाता है। थीम इसकी क्या है इस बार 2023 में? तो वन और स्वास्थ्य, जंगल और स्वास्थ्य, forest and health. BNS Sheikh Hasina क्या है? ये बांग्लादेश का पहला पनडुब्बी बेस है, सबमरीन बेस है, ये शुरू हो गया है। चीन से 2019 में बेस को बनाने के लिए समझौता हुआ था बांग्लादेश और चाइना के मध्य। आपको बता दें कि बांग्लादेश सैन्य बलों का आधुनिकीकरण पे काम कर रहा है, आधुनिकीकरण पे काम कर रहा है। इसके लिए बांग्लादेश फोर्सेस गोल 2030 पर ध्यान दे रहा है, उस पर कार्य कर रहा है। फ्रीडम शील्ड क्या है, अभी बहुत चर्चा में रहा। यूएसए और दक्षिण कोरिया के मध्य सैन्य अभ्यास है, जिसके कारण उत्तर कोरिया काफ़ी आक्रामक हो गया, यहाँ तक कि अपने सैन्य, अपनी सेना से परमाणु हमले के लिए तैयार रहने की बात तक कह दी इसने। तो ये कौन सा अभ्यास हो रहा है? Freedom shield. इसके अलावा भी जो अमेरिका है, दक्षिण कोरिया के मध्य अक्सर सैन्य अभ्यास होते रहते हैं, जिसके कारण उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया, जिसका केंद्र बिंदु अमेरिका रहता है, तनाव के मुद्दे हो जाते हैं। तो इसके पूर्व यूएसए और दक्षिण कोरिया के बीच सबसे बड़ा सैन्य हवाई अभ्यास ऑपरेशन विजिलेंट स्टॉर्म भी हुआ था। ठीक इसी तरह की कंडीशंस देखने को मिली थी। और इसके अलावा अमेरिका और दक्षिण कोरिया के मध्य उल्ची फ्रीडम गार्जियन भी होता है, जो कि सबसे बड़ा कंप्यूटरीकृत कमांड व नियंत्रण अभ्यास भी होता है। तो ये तीनों ही याद रखिएगा, लेकिन अभी जो चर्चा में है फ्रीडम शील्ड है। अल मोहद अल हिंदी तेईस, ये किसके मध्य संयुक्त नौसैन्य अभ्यास है? तो भारत और सऊदी अरब के नौसेनाओं के मध्य अभ्यास हुआ है अभी अल मोहद अल हिंदी 2023। न्यूयॉर्क में संयुक्त राज्य अमेरिका में संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 आयोजित होने वाला है। पूछेगा संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य अमेरिका में। मणिपुर प्राकृतिक खेती पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? भारत में पूछेगा तो मणिपुर में आयोजित हुआ। दसवां वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 institute of economic and peace ये सूचकांक जारी करता है। इस सूचकांक में लगातार चार वर्षों से अफगानिस्तान पहले स्थान पर, अर्थात आतंकवाद से सबसे ज़्यादा प्रभावित देश है। इसके बाद बुर्किना फासो, फिर सोमालिया, चौथे स्थान पे माली, पांचवें पे सीरिया है।
पाकिस्तान छठे स्थान पे है, भारत इसमें तेरहवें स्थान पे है। अर्थात टॉप 25 जो 25 सबसे ज़्यादा आतंकवाद से प्रभावित देश हैं उसमें भारत भी शामिल है। प्रयोगशाला में विकसित हीरे, प्रयोगशाला में विकसित हीरे लैब ग्रोन डायमंड्स अभी चर्चा में रहे। बजट 2023-24 में भी इनको बढ़ावा देने की बात कही गई। ये सस्ते होते हैं, इनका निर्माण सस्ता होता है, ये पर्यावरण अनुकूल भी होते हैं। सरकार ने आयातित हीरे के बीज पर पाँच प्रतिशत कर समाप्त कर दिया है। सरकार प्रयोगशाला में विकसित हीरे पर विशेष ध्यान दे रही है। ये दोनों बातें बजट 2023-24 में कही गई। इस संदर्भ में कुछ फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं। भारत दुनिया में लैब ग्रोन हीरे, जो लैब में विकसित हीरे हैं, उनका 15 प्रतिशत योगदान करता है। 15 प्रतिशत उत्पादन भारत में होता है। इसके अलावा भारत हीरों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा कटिंग और पॉलिश केंद्र है। अकेले 90 प्रतिशत कटिंग और पॉलिश का काम भारत में होता है हीरों का। इसके अलावा भारत दुनिया के कुल हीरे के निर्यात में 19 प्रतिशत योगदान करता है, अर्थात भारत से जो निर्यात है हीरों का 19 प्रतिशत होता है पूरे विश्व की तुलना में। स्वयं रोबोटिक्स अभी चर्चा में है। ये फर्म, ये उद्यम हैदराबाद में स्थित है। रक्षा क्षेत्र के लिए इसने भारत का पहला स्वदेशी चौपाया रोबोट, अर्थात चार पैरों वाला रोबोट और एक्सोस्केलेटन विकसित किया है। ये जो चौपाया रोबोट है सेना के किस काम में आएगा, तो ऊबड़ खूब खाबड़ जो जमीन होगी, पर्वत पठार, वहां पर आसानी से संचालित होगा। इसके अलावा एक्सोस्केलेटन क्या होता है, हमारी सेना अक्सर भारी भरकम सामान उसको उठा करके एक स्थान से दूसरे स्थान पे कभी-कभी बहुत ऊपर चढ़ना होता है। एक्सोस्केलेटन क्या करेगा कि आप जैसे 60 किलो का वजन लिए हुए हैं, लेकिन आपको महसूस केवल 15-20 किलो तक का ही होगा या उससे भी कम का होगा। तो ये इसकी क्वालिटी होती है। ये स्वयं रोबोटिक्स द्वारा विकसित किया गया है, याद रखिए। कुदुम्बश्री और उन्नति, ये दोनों ही जो दोनों संस्थाएँ चर्चा में रहीं, केरल की संस्थाएँ हैं, याद रखिएगा। राष्ट्रपति के द्वारा इनकी सराहना की गई है। कुदुम्बश्री सेल्फ हेल्प ग्रुप है, उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये स्थापित था। महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में इसने काफ़ी उल्लेखनीय कार्य किया है। वहीं उन्नति जो संस्था है, एस सी एस टी रोजगार और सशक्तिकरण के लिए अन्य जो कार्य हैं उसमें ये कार्य कर रहा है, इसके लिए इसकी सराहना की गई। तो कुदुम्बश्री और उन्नति दोनों याद रखिएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।